हाई फ्रेंद्स आज हम सीखेंगे राइट साइड की आर्म होल की कटिंग और फिर गले की कटिंग तो इसके लिए हम पहले पीछे के साइड से मिलाकर देख लेते हैं यह देखे पीछे हमने इस तरह से arm hole की cutting की है ये वाला एक round shape में ये arm hole की cutting हो चुकी है इसके लिए हमने क्या किया है पहले हमने 3 2 1 1 इस तरह से फंदे हमने गिराए है तो चलिए हम शुरू करते हैं front side में इसी चीज को बनाना तो जो हमारा ये center वाला portion है वो सिधा सिधा बनेंगे हम ये corner वाला portion में हम 3-2 एक एक करके फंदे गिराएंगे तो अभी ये जो हमारा पहला row है उसे हमें जिस तरह से हम बन रहेते सिधा सिधा उसी तरह से बन के ये complete करना है ये row फंदे गिराने हैं हाँ एक बात का ध्यान रखें जो हमारा लास्ट फंदा है उसे बुन्ना नहीं है उसे ये उतार देना है उसके बाद क्या करना है ये इस तरह से आपको डालना है इस तरह से दो फंदों को एक साथ डालके उल्टा बुन्ना है फिर ये वाला फंदे को दुबारा इसमें डालना है लेफ्ट वाले निडल में फिर से दो फंदों को एक फंदे में बनाना है दो यह दो फंदे हमने गिरा दिये अभी फिर यह हम थर्ड फंदा गिराएंगे इस तरह से डालिए फिर यूँ फिर यह वाली रो को उल्टी उल्टी हमें बुनना है पूरे रो फिर हमारा जो सीधा साइड है उसको यहां से यहां से यहां तक पूरा हमें सीधा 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 बनाना है इसमें बस लास्ट वाला जो फंदा होगा उसे हमें बिना बुने उतारना है और यह लास्ट फंदे को ऐसे उतार देना है इसे बुनना नहीं है फिर ऑपोसिट साइड में आएंगे उल्टी साइड और बिना उसको नहीं है अभी हमें पहले हमने तीन फंदों को गिराय था, अभी हम दो फंदों को गिराएंगे एक, फिर इसको इसमें दुबारा डाल देजिए और इह 2, दो फंदे हमने गिरा दिये, अभी ये पूरे फंदों को उल्टा-उल्टा बुनकर खत्म करना है अभी यह वाले लाइन में हमें क्या करना है पूरा इहां से इहां तक हमें सीधा सीधा बनाना है लास्ट फंदे को हमें सीधा इस तरह से उतार देना है अभी हमकी इसमें स्रिफ एक फंदा गिराएंगे यह देखिए इस तरह से एक फंदे को हम यूँ गिरा देंगे फिर यह वाली पूरी रो को हम उल्टे उल्टे फंदे बना के खतम करेंगे अब ही सिधे आले रो में क्या करना है हमें उसी तरह से हमें पूरे फंदे सिधे सिधे सिधै बुनने हैं यह तक और एक वाले फंदे को बिना बुने उतार लेना है देखिए यह कंतिंग कितने सुंदर से यह आ रही है यह हमारे के गले की कटिंग गले की नहीं सोड़ी यह वाला आर्म होल की कटिंग है कि अच्छलिए अच्छलिए यह लास्ट वाला फंदा बिना वुने उतारना है हमने अभी यहाँ पे थ्री टू और इतने फंदे गिराए हैं तो हमें और बस दो बार एक एक फंदे गिराने हैं अभी हम इसमें एक फंदा गिराएंगे एक बस फिर पूरे रोग को आप उल्टे उल्टे बुन के कम्प्लीट करें फिर आजाईए सीधी तरफ सीधी तरफ आपको दुबारा से यहां से यहां तक बुनना है लास्ट वाले फंदे को उतार देना है फंदे को यूँ उतार लेंगे फिर इसमें हम दो फंदों का एक फंदा बनाके इसे उतार देंगे और यह वाले फंदे को यूँ उतार लेंगे पूरी रो हम उल्टे उल्टे बनाएंगे के अब ही यह हमारी आन्म होल की कतिन गुंप्लीत हो गई है यह देखिए हमारी जो आन्म होल का राण्ड सेफ है वह आचुका है इसमें तो हम इसे हमारे back के design से मिला के देखेंगे यह देखेंगे यह हमारी जो armhole के cutting है वो इस तरह से बनके आ चुकी है अभी हमें क्या करना है जो हमारा front side का part है इहां हमें उपर से गले 4 इंच के बुनाई तक मतलब इहां 4 इंच चब होगा आपका यह देखिए उपर से हम measure करेंगे 4 इंच यहां से हम गले की cutting करेंगे हम एक एक करके फंदे गिराते जाएंगे इस तरह से armhole के लिए हमने 3,2,1,1,1 करके गिराया था फिर गले के लिए हम एक,1,1 करके फंदे गिराएंगे फिर उपर जितना तक जाना है वो सिध्या सिधा जाएगा तो देखिए अभी हमें यह और बुन्ना है इसको यहां पर रखिए यह देखिए और 3,4 इंच हमें बुनाई करनी है उसके बाद से हम गले की कटिंग शुरू कर देंगे यह देखिए फ्रेंग्स अब हमने यह वाली जो हमारा फ्रंट साइड है यह ओल्मोस्ट चार इंच का गैप और हमें बुन्ना है तो हम इहां से अभी गले की कटिंग शुरू करेंगे इस तरह से एक बार दुबारा देख लीजे एक एक करके हम गले की कटिंग करेंगे तो चलीे शुरू करते है इसके लिए आपको इस बार क्या होगा आपका पहले जब हमने आर्म रोल की कटिंग की थी वह हमने उल्टे साइड से किया था यह जो गले की एक फंदा फिर इससे सिधा सिधा बनाएके पुरा पुरी रोग को कम्प्लीट करना है और जो फिर जो उल्टा साइड है उस उल्टे साइड को पूरे उल्टे उल्टे बना के खतम करना है फिर जो लास्ट वाला फंदा है इसे पहले के जैसे पिना बुने उतार देजे फिर अभी दुबारा हम एक फंदे को गिराएंगे यो और पूरी रो को सिधा सिधा बुन के खतम करेंगे सिधा रो कम्पलेट हो चुकी है अभी हम उल्टे रो बनाएंगे यह दिखें इस तरह से यह लास्ट का पहला वाला फंदा और लास्ट वाले फंदे को बिना बुने यह उतार लेंगे याद रखिए फ्रेंट्स अभी हम यह तीसरा फंदा उतार रहे हैं यह थर्ड इसको भी हमें सिधे रो के पहले शुरुआद में उतारना है फिर पूरे रो को हमें सिधा सिधा बुन के इसे कम्प्लीट करना है हमने तीन फंदे गिरा दिये अभी बस एक फंदा और गिराना है अभी यह उल्टा रो को पूर्य उल्टा बनाके खतम करना है बस लास्ट वाले फंदे को बिना बुने उतारना है यह लास्ट वाला फंदा बिना बुने उतार देजे अभी यह देखे यह गले की कटिंग भी कितना सुन्दर से बन के आया है यह देखे इस तरह से अभी हम लास्ट वाला फंदा गिराएंगे यह उसके बार एक बार हम पीछे वाला बैक पोर्शन में इसे डाल के देखेंगे की और कितना इसको बुनना है चलिए एक बार हम इसे मिला के देख लेते हैं यह हो गया हमारा बैक साइड और यह हो गया हमारा फ्रंट साइड तो इसे हमें इस तरह से मिला के देखना है यह देखें यह गले की कटिंग कितने खुबसरत से बनी है यह वाला अभी यहा तक हमें कुछ नहीं करना है बस सिधा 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 बुनना है यहा तक यह देखें हमारा फ्रंट साइड का यह वाला पार्ड बन के रेडि हो चुका है यह आर्म होल की कटिंग भी हो चुकी है और यह हमारे गले की cutting भी हो चुकी है अभी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ये लेफ साइड की armhole की cutting और लेफ साइड की गले की cutting कैसे करना है आई हो फ्रेंज आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और इससे आपको जरूर कुछ सीखने को मिला होगा अगर मिला है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले थैंक यू